एक बेटा व दो बेटे सहित मां डिग्गी में डूबी, चारों की मौत। पीलवा गांव के मस्जिद की ढाणी खेत पर हुआ हादसा। फलोदी जिले के लोहट थाना अंतर्गत पीलवा गांव में मस्जिद की ढाणी स्थित खेत पर बनी डिग्गी में शुक्रवार दोपहर एक महिला और तीन बच्चों के डूबने से सनसनी फैल गई। परिजनों ने ग्रामीणों की मदद से चारों को बाहर निकाला, लेकिन तब तक चारों की मौत हो चुकी थी। मौत का कारण स्पष्ट नहीं हो सका, लेकिन पुलिस को अंदेशा है कि खेल खेल में एक बच्चे के डूबने पर उसे बचाने के प्रयास में चारों की मौत हुई होगी। वार्ता अधिकारी लॉर्ड शंकरलाल ने बताया कि पीलवा गांव में मस्जिद की ढाणी स्थित श्रवण राम मेघवाल गांव के ही एक ट्यूबवेल पर कृषक है और पत्नी सोनी और तीन बच्चों के साथ रहता है। वह दोपहर डेढ़ बजे ट्यूबवेल से कुछ दूर पिता के घर से लौटा तो ट्यूबवेल पर बनी डिग्गी में पत्नी सोनी देवी 26 वर्षीय, पुत्र प्रदीप पाँच वर्षीय, पुत्री मंजू तीन वर्षीय और सुनीता छह सात महीने की डूबती दिखाई दी। चिल्लाने की आवाज सुन पिता और भाई व ग्रामीण वहां पर आए और चारों को बाहर निकाला, लेकिन तब तक चारों की मौत हो चुकी थी। जिला कलेक्टर फलोदी जसमीत सिंह संधू, पुलिस अधीक्षक फलोदी विनीत कुमार बंसल सहित पुलिस व प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंचे। एफएसएल टीम को भी मौके पर बुलाकर साक्ष्य एकत्रित करवाए गए। पुलिस का कहना है कि श्रवण पिता व भाई से अलग अन्य किसी ट्यूबवेल पर कर सके। वह पत्नी व बच्चों सहित रहता है। किसी रिश्तेदार के निधन के चलते उसे अपने पिता के साथ शोक व्यक्त करने जाना था। ऐसे में वह डेढ़ बजे दो तीन खेत दूर पिता के घर गया हुआ था। वह कुछ समय बाद वापस ट्यूबवेल पर आया, लेकिन खेत व घर में पत्नी व बच्चे नजर नहीं आए। उसने आवाज लगाई, लेकिन जवाब नहीं मिला। तलाश के दौरान ट्यूबवेल पर बनी डिग्गी के किनारे पत्नी व बच्चों के चप्पल नजर आए। डिग्गी पानी से भरी हुई थी। वह डिग्गी के ऊपर चढ़ा तो दो बच्चे पानी में डूबे हुए दिखाई दिए। इससे वह घबरा गया और चिल्लाने लगा। तब भाई व पिता वहां आए और तब तक ग्रामीण भी मौके पर पहुंच गए। ग्रामीणों ने डिग्गी में उतरे और चारों को बाहर निकाला, लेकिन तब तक उनकी मौत हो चुकी थी। फिलहाल चारों के डिग्गी में डूबने का कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है। पति व पत्नी में किसी भी प्रकार का विवाद भी सामने नहीं आया है। वहीं मृतक सोनी का पीर चेरे गांव बताया जा रहा है। वहीं घटना को लेकर पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।